हेलो दोस्तों, मैं Dr.Imtiyaz और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि एक साल तक के बच्चे को नमक और मीठा क्यों नहीं देना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, आपको ये समझना पड़ेगा कि जब छः महीने तक का बच्चा होता है, छः महीने तक की उम्र का बच्चे को माँ स्तनपान कराती है या बाहरी दूध पिलाती है, डब्बे का पिलाती है, तो उसके बाद में छः महीने के बाद में बच्चे को जब सॉलिड भोजन देने की माएँ कोशिश करती है तो बच्चा उसको अच्छे मन से नहीं खा पाता है। उसको अच्छे से ना खा पाने की वजह से बहुत ज़्यादातर महिलाएं ये समझने लगती है कि इसके खाने में नमक या मीठा ना होने की वजह से इसको टेस्ट नहीं आ रहा है और इस वजह से बच्चा अच्छे से इसको पसंद नहीं कर रहा है खाने को। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब बच्चा छः महीने तक दूध पीता है और उसके बाद में वो सॉलिड खाने की कोशिश करता है तो उसको पेट भरने का ये तरीका पसंद नहीं आता है, इसलिए वो उसको अच्छे से नहीं खा पाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसमें नमक या मीठा ना होने की वजह से उसको पसंद नहीं आ रहा है, क्योंकि छः महीने तक माँ का दूध पीने की वजह से बच्चे को नमक का या मीठे का टेस्ट का पता ही नहीं होता है। अगर हम बात करें कि इसके क्या नुकसान होते हैं नमक के, तो देखिए एक बच्चे को, एक छोटे बच्चे को पूरे दिन में 0.4 ग्राम सोडियम की ज़रूरत पड़ती है, मतलब कि 0.4 ग्राम सोडियम मतलब कि नमक की ज़रूरत पड़ती है। ये एक बहुत ही कम मात्रा होती है, ये इतनी कम मात्रा होती है कि ये बच्चे को माँ के दूध से भी आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा जब हम अलग से बच्चे को नमक की कोई भी चीज़ें देते हैं या नमक की मात्रा को बढ़ाते हैं तो ज़्यादा नमक से बच्चे के गुर्दे पर बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ने लगता है और इससे गुर्दे की बीमारी होने का ख़तरा भी, रिस्क भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ब्लड प्रेशर बड़े होने पर ब्लड प्रेशर होने का रिस्क भी बढ़ जाता है। तो इसलिए एक साल तक के बच्चे को नमक देने की कोशिश बिल्कुल ना करें। जो 0.4 ग्राम की रिक्वायरमेंट होती है वो माँ के दूध से बहुत आसानी से पूरी हो जाती है। इसी तरह एक सवाल बनता है कि मीठे के क्या नुकसान होते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं, चीनी जो होती है, चीनी के नुकसान इसमें ज़्यादा छोटे बच्चे को देखने को मिलते हैं। जो ये केमिकल, जो ये एक चीनी होती है, ये केमिकल की प्रक्रियाओं से होकर गुजरती है, इसमें ज़्यादा केमिकल का यूज़ होता है, इसी वजह से ये चीनी ज़्यादा इसके नुकसान बच्चे को देखने को मिलते हैं। जो एक नेचुरल प्राकृतिक मीठा जो शुगर मिलती है, जैसे फलों, फल आदि से जो शुगर मिलती है, इसके नुकसान देखने को नहीं मिलते हैं। तो ऐसी फल या प्राकृतिक जो भी चीज़ें हैं जिससे आसानी से मीठा मिल सकता है उसको बिल्कुल आप दे सकते हैं, लेकिन चीनी के बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिलते हैं। देखिए ज़्यादा चीनी देने से दांतों को बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है। ज़्यादा चीनी की मात्रा होने से शुगर, मोटापा, दिल संबंधी बीमारी होने का ख़तरा बढ़ जाता है। जो बच्चे ज़्यादा चीनी यूज़ करते हैं बचपन में, बड़े होने पर उनको शुगर, मोटापा या दिल की संबंधित बीमारियां होने का ख़तरा बहुत अधिक बढ़ जाता है। तो दोस्तों इसलिए एक साल तक के बच्चे को नमक और मीठा नहीं दिया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.